भरा नहीं है भावों से जिसमें बहती मझधार नहीं, और वो हृदय नहीं वो पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं, वो हृदय नहीं वो पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। जय हिंद दोस्त। हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AD ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और मैं एडी आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जल्दी से जुड़ते चलिएगा, सभी विद्यार्थियों का welcome है इस AD ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचाइएगा वीडियो को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ सकें। और आज हम बात करेंगे बीएस ब्लूम के ऊपर। ये आज हम जिस टॉपिक ऊपर बात करने वाले हैं वो टॉपिक एक ऐसा है जो सभी एग्जामों में पूछा जाता है, चाहे वो टेड हो, चाहे वो आपका सुपर टेड हो, चाहे वो आपका सी टेड हो, चाहे वो मध्य प्रदेश टेड हो, KVS हो, DSSSB हो। यानी कि ये एक ऐसा टॉपिक है कि जिसके बिना क्वेश्चन पेपर हमारा हो ही नहीं सकता। हर बार एक क्वेश्चन यहाँ से एक या दो क्वेश्चन हर बार पूछा जाता है, यानी बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी से पूछा जाता है। तो सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जितने भी विद्यार्थी जुड़े हुए हैं। और एक जोश के साथ हम शुरुआत करते हैं, ठीक है, एक हम कहेंगे एक मोटिवेशन थॉट के साथ में कि माना अगम आघात सिंधु संघर्षों का पार नहीं, माना अगम आघात सिंधु संघर्षों का पार नहीं, किंतु डूबना मझधार में साहस को स्वीकार नहीं, किंतु डूबना मझधार में साहस को स्वीकार नहीं। बस वही जोश आपके अंदर देखना चाहता हूं और इसी जोश के साथ हम तैयारी करेंगे, ठीक है। और अब जब तक हमें नौकरी नहीं मिलेगी तब तक हम हमारे अंदर वही एक एनर्जी होना चाहिए, वही हमारे अंदर एक जोश होना चाहिए, ठीक है। चलेगा, शुरुआत करते हैं। तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि ये PDF भी मैंने रेडी कर ली है। कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो चाहते हैं कि सर हमें PDF भी मिल जाए तो वो ज़्यादा सही है। तो PDF के लिए हमने एक छोटा सा अमाउंट हमने रखा है और जिसमें हम आपको सारी हम टीचिंग स्किल की पूरी एक कंप्लीट PDF देंगे। ऐसा नहीं कि एक टॉपिक की PDF है, ये पूरी हमने एक हम कहेंगे पूरा सिलेबस की PDF हमने तैयार की है। तो उसका हमने एक अमाउंट मैंने अभी रखा है नाइन्टी नाइन रुपीज़ है, ठीक है। और ठीक है, ये आपको ई हम कहेंगे ई बुक के माध्यम से आपको मिल जाएगी। तो पहले आप लोग मेरे से एक बार कांटेक्ट करिएगा, इसके बाद में हम लोग इसके ऊपर वार्ता करेंगे। चलिए, क्लियर है? तो शुरुआत करते हैं। आज हम बीएस ब्लूम के ऊपर बात करेंगे और बीएस ब्लूम में हम लेकर चलते हैं। देखो क्या-क्या चीज़ें जरूरी हैं, क्या-क्या नहीं है। बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे एग्जाम के लिए, ठीक है। आप टीचर का कोई भी एग्जाम तैयारी करो, बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी तो पूछी ही जाती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो नेक्स्ट पेज की तरफ हम चलते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं सीधे हम पॉइंट पर और नेक्स्ट पॉइंट पर हम बात करते हैं, ठीक है। आप लोगों ने अगर हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो पहले आप उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल की मैं आपको यहाँ पर लिंक बता देता हूँ कि टेलीग्राम चैनल की क्या लिंक है, ठीक है। तो ये टेलीग्राम चैनल की लिंक है A D D H A K D D H A K D Dhakad one four one six. आप टाइप करोगे तो आपको PDF मिल जाएगी, ठीक है। और व्हाट्सएप ग्रुप के लिए तो आपको मैंने नंबर बता ही रखा है कौन सा हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, ठीक है। इस नंबर पर आप मैसेज करिएगा तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में भी हम आपको ऐड कर देंगे। इससे क्या रहेगा, आपको नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। क्लियर है? तो जितने विद्यार्थी जुड़ना चाहते हैं जुड़ जाइएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आपको मिलता ही रहता है, ठीक है।
तो नेक्स्ट आगे की तरफ हम बढ़ते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं सीधे हम। तो ये रहा आपके सामने बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी। सबसे पहले बीएस ब्लूम के बारे में जानते हैं। देखो बीएस ब्लूम जो है वो एक अमेरिका के साइकोलॉजिस्ट हैं, अमेरिका के मनोवैज्ञानिक हैं। और बीएस ब्लूम ने, ठीक है, तीन पक्ष बताए हैं जो आप सभी को पता है, आगे हम समझने वाले हैं। कॉग्निटिव है, अफेक्टिव है, डोम, ठीक है, साइकोमोटर है, ठीक है। तो ये जन्म से संबंधित कोई क्वेश्चन नहीं आता एग्जाम में, मैं आपको बता दूं इनका जन्म कब हुआ था, क्या था। तो ये हैं आपके बीएस ब्लूम, ठीक है। बहुत दर्द दिए हैं इन्होंने, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसका एक क्वेश्चन तो आता ही है और हमसे एक क्वेश्चन कहीं ना कहीं गलत हो जाता है, पर अब आपका वो क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। लोग इसको बड़े ही, हम कहेंगे वैसी निगाहों से देखते हैं कि B S Bloom, B S Bloom, क्योंकि इसका एक क्वेश्चन ऐसा आता है जो हमारे मन मस्तिष्क को घुमा कर रख देता है बिल्कुल, ठीक है, और हमारा कोशिश हम करते हैं कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन हमारा गलत हो जाता है। लेकिन मैं फिर आज मैं आपके लिए एक ट्रिक लेकर आया हूँ, ट्रिक के माध्यम से हम बात करेंगे। कुछ कीवर्ड भी आज इसमें हैं, ठीक है, कि बीएस ब्लूम के अगर ये कीवर्ड आ जाएं तो वो किसका आंसर होगा, मतलब या हम वो नॉलेज का होगा, या वो हम कहेंगे अप्लाई का होगा, या हम कॉम्प्रिहेंशन का होगा, वो सारी चीज़ें हम समझेंगे। तो बीएस ब्लूम, ठीक है, इनका पूरा नाम हम बात करें कि बेंजामिन सैमुअल ब्लूम जो है वो इनका पूरा नाम है, ठीक है। इनका जन्म जो हुआ था वो कब हुआ था, वो 1913 में हुआ था। इनका जन्म 1913 में हुआ था। चलिए 1913 में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। और ये इनकी हम कहेंगे कि डेथ जो इनकी मृत्यु जो हुई थी वो 99 में, ठीक है, 1999 में उनकी मृत्यु हुई थी। ये क्वेश्चन आते नहीं हैं एग्जाम में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर हम बढ़ते हैं, आगे की तरफ हम चलते हैं। चलिए तो थोड़ा स्टार्ट करते हैं बीएस ब्लूम के बारे में। सभी लोग जुड़ चुके हैं, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखो 1950 के दशक की हम बात करें, बीएस ब्लूम की जो टैक्सोनॉमी जो आई थी वो बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी आई थी उन्नीस सौ यानी 1956 में आई थी, 1956 में। हम दशक से हम लेकर चलते हैं कि 1950 का वो दशक था, यानी 1950 के दशक में, 1950 के दशक में, ठीक है, यानी बेंजामिन ब्लूम और उसके सहयोगियों द्वारा, ठीक है, यानी उसके जो और हम कहेंगे सहयोगी जो उसके साथ काम करते थे, ठीक है, सहयोगियों द्वारा क्या किया गया, ठीक है, शिक्षण के उद्देश्य बताए गए। तो एक क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा गया था कि ये जो बीएस ब्लूम ने जो बताए हैं वो क्या बताए हैं, तो वो शिक्षण के उद्देश्य बताए हैं और इन उद्देश्यों का इन्होंने क्या है, त्रिस्तरीय विभाजन किया है, यानी तीन स्तरों में क्या किया है, विभाजन किया है। कितने उद्देश्य बताए हैं, पहला क्वेश्चन, शैक्षिक उद्देश्यों का विभाजन किया है। शैक्षिक उद्देश्य कितने बताए हैं, तीन उद्देश्य बताए जिसे, ठीक है, आगे हम कहेंगे जिसे आज हम क्या कहते हैं, यानी ब्लूम का जिसे हम वर्गीकरण बोलते हैं, यानी ब्लूम की टैक्सोनॉमी भी कहते हैं, या ब्लूम के हम कहेंगे, ठीक है, कि लर्निंग डोमेन भी कहा जाता है, यानी सीखने के क्षेत्र भी इनको कहा जाता है।
ठीक है। और आगे की तरफ हम चलते हैं, ठीक है, कि ब्लूम ने अपना यह प्रसिद्ध जो वर्गीकरण है वो किस में किया है, ये इनकी बुक है, बुक आपके सामने लिखी हुई है, ठीक है, कि टैक्सोनॉमी ऑफ एजुकेशन ऑब्जेक्ट, तो ये किसकी बुक है, ये बी एस ब्लूम की बुक्स है, ठीक है। तो ये बुक आपको दिखाई दे रही होगी, ठीक है। बुक मैंने देखो कुछ चीज़ें मैं इमेज इसलिए आपके सामने लाता हूँ कि जब कोई चीज़ को हम एक पिक्चर के माध्यम से देखते हैं तो उस चीज़ वो हमारे लॉन्ग टाइम तक हमारे ब्रेन में क्या रह जाती है, ठीक है। हम कहेंगे दीर्घकालीन समय तक उसको हम अपने मन मस्तिष्क में क्या कर सकते हैं, रख सकते हैं, ठीक है, यानी धारण कर सकते हैं। तो कौन सी बुक है, पहले बुक बताइएगा। अगर आपसे पूछे कि बी एस ब्लूम ने जो तीन क्षेत्र अपने बताए हैं लर्निंग के, उस बुक में कौन से बताए हैं, तो बुक का नाम हम कहेंगे a taxonomy of education object. Clear है, कौन सी, a taxonomy of education object, सभी को याद है। जैसे हिंदी में अगर आ जाए तो हिंदी में हम कह सकते हैं कि शैक्षिक उद्देश्यों का विभाजन, ठीक है, ये जो बुक का नाम है शैक्षिक उद्देश्यों का विभाजन। तो मैं आशा करता हूं कि आपकी ये डेफिनेशन जो है वो आपको याद हो चुकी है। कौन सी डेफिनेशन है कि अ टैक्सोनॉमी, सॉरी, अगर बुक का नाम पूछे तो a taxonomy of education object. Clear है, यहां तक समझ में आया, ठीक है। कब, 1956 में। और टैक्सोनॉमी की बात करेंगे तो अभी हम नाइनटी, सॉरी, दशक की बात करें तो 1950, और हम अगर टैक्सोनॉमी की बात करें तो 1956 यानी 1956। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर हम बात करते हैं। और अगला पॉइंट ये है कि कितने क्षेत्र बताए गए हैं, तो ये है आपके सामने तीन क्षेत्र बताए गए हैं। यहां तक समझ में आ रहा है कितने क्षेत्र बताए गए हैं, तीन क्षेत्र बताए गए हैं। ये रहे आपके सामने तीन क्षेत्र, यानी बी एस ब्लूम ने कितने क्षेत्र बताए हैं, तो बी एस ब्लूम ने तीन क्षेत्र बताए हैं। यही है कौन कौन से डोमेन, यानी पहला है कॉग्निटिव डोमेन, दूसरा है अफेक्टिव डोमेन, ठीक है, तीसरा हम कहेंगे साइकोमोटर डोमेन, यानी कि क्रियात्मक पक्ष या जिसको मनुष्य शारीरिक पक्ष कहा जाता है, संज्ञानात्मक, भावात्मक, क्रियात्मक। आज हम इस तरीके से समझेंगे कि आप सब कुछ भूल जाओगे लेकिन इसे कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। चलेगा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और अगला पॉइंट है आपके सामने। चलिए तो अच्छा, ये पिक्चर मैंने आपके सामने इस तरीके से क्यों दी है, इसका क्या रीजन है, क्योंकि अभी रिसेंटली एक सीटीईटी के एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया था, भावात्मक, ठीक है, और हम कहेंगे आपका संज्ञानात्मक और आपका क्रियात्मक, क्या इनका कोई रिलेशन है? ऐसे तो नहीं दिया था एग्जामिनर ने, ये तो नहीं पूछा था कि कॉग्निटिव और साइकोमोटर और अफेक्टिव क्या इनके तीनों के बीच में कोई रिलेशन है कि नहीं है। क्वेश्चन इस तरीके से पूछा था, आपके सामने निकल कर आ जाएगा। देखो क्वेश्चन ये पूछा था कि संज्ञान और संवेग क्या जुड़े हुए हैं कि अलग हैं। अब आपको ये पता होना चाहिए कि संज्ञान का रिलेशन क्या है, संज्ञान क्या होता है और इमोशन क्या होता है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि संज्ञान की बात करें और वहीं हम एग्जाम में सीटेट में दो बार क्वेश्चन पूछा गया था कि संज्ञान, ठीक है, और हम कहेंगे संवेग, क्या इन दोनों में कोई रिलेशन है? तो पहले आपको यह पता होना चाहिए कि ये संवेग जो है ये किसका पार्ट है। तो आप कहोगे सर संवेग जो है वो तो किसका होता है, सॉरी संवेग जो है वो किसका पार्ट है, वो किसका पार्ट है, वो है किसका, साइको सॉरी भावात्मक पक्ष का, चलिए, यानी कि ये जो हम बात करें किसकी, संवेग की, तो संवेग किसका पक्ष है? तो आप कहोगे सर संवेग जो है ये भावात्मक पक्ष है, लेकिन कॉग्निटिव की बात करें तो कॉग्निटिव का संबंध किससे है? कॉग्निटिव का रिलेशन होता है हमारे चिंतन से। किससे? चिंतन से। ठीक है, इसका रिलेशन किससे है? इसका रिलेशन है हमारी किसकी, शारीरिक क्रियाओं से। किससे? शारीरिक क्रियाओं से। देखो इसमें बताया गया है कि मेंटल, ठीक है, यानी नॉलेज, क्लियर है, इसका रिलेशन किससे है? हमारी मेंटल स्किल हम कहेंगे मानसिक रूप से, क्लियर है। और इसकी बात करें तो इसमें लिखा है इमोशन, ठीक है, एटीट्यूड हमारा दृष्टिकोण, और आगे और हम समझने वाले हैं। और इसका रिलेशन किससे? हमारे फिजिकल स्किल से। देखो अभी भी समझ में नहीं आया हो तो और मैं आसान शब्दों में सबसे पहला क्वेश्चन पहले तो आप ये क्लियर करिएगा, कॉग्निटिव, साइकोमोटर, अफेक्टिव, ये तीनों अलग नहीं है, ये तीनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। यानी कहने का मतलब यह है अगर हम एक को प्रभावित करेंगे तो दूसरा उससे प्रभावित होगा। कहने का मतलब यह है अगर मेरे को गुस्सा आ रहा है, यानी मेरे को इमोशन है, मैं अगर गुस्से में हूं, इमोशन में है, तो फिर मेरी मेरी चिंतन की प्रक्रिया सही नहीं हो पाएगी। मैं कहते हैं ना भाई गुस्से में चिंतन नहीं हो पाता है, यानी कि अगर मेरा ये भावात्मक पक्ष हम कहेंगे इमोशन है, तो कहीं ना कहीं ये मेरे क्या करेगा, ये मेरे कॉग्निटिव इफेक्ट क्या करेगा, प्रभावित करेगा, और कहीं ना कहीं हमारी शारीरिक चीजों को भी क्या करेगा, इफेक्ट करेगा। तो हम कहेंगे तीनों चीजें क्या एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, यानी ये स्वतंत्र नहीं है। तो ये सीटेट में दो बार क्वेश्चन आया था और ऑप्शन में दिया गया था, ये दोनों ही एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रभावित करते हैं। ठीक है, यहां तक क्लियर है। आगे की तरफ बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर हम बात करते हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है, देखो थोड़ा और मैंने आपको बताया, ये एक इमेज और मैं आपके सामने लेकर आया हूं। इस इमेज क्या, ये इस इमेज क्या बयां कर रही है? ये इमेज कह रही है कि कॉग्निटिव का जो मतलब है, यानी कॉग्निटिव का जो संबंध जो है वो किससे है, कॉग्निटिव का रिलेशन जो है वो हमारे किससे है? अरे भैया इस हेड से है। सिंपल लैंग्वेज में कहूं तो याद रखिएगा तीन एच, ये रहे आपके तीन एच, ये रहे आपके एच, ये रहा आपका नेक्स्ट एच। अगर आपसे पूछे कि कॉग्निटिव का रिलेशन किससे है, यानी तो आपको बताना है कॉग्निटिव का रिलेशन किससे है, हमारे इस, इस बौद्धिक प्रक्रिया से, इस हमारी कौन से हम कहेंगे मानसिक प्रक्रिया से, किसका, कॉग्निटिव भावात्मक पक्ष का संबंध। ठीक है, ये हमारा कौन सा है, ये हमारा भावात्मक पक्ष अफेक्टिव डोमेन है। तो अफेक्टिव डोमेन का रिलेशन किससे, हमारी इस हार्ट से, यानी तीन एच आपके सामने लिखे हैं, यानी पहला एच हमारा ये हेड है, दूसरा, ठीक है क्लियर है, और दूसरा हेड हम कहेंगे हमारा हार्ट है, और तीसरा एच क्या है हमारा, हम कहेंगे हमारा हैंड है, हाथ है, यानी इसका संबंध हमारी फिजिकल क्रियाओं से है, इसका संबंध हमारी भावनाओं से है, किससे है, हमारी भावनाओं से, ठीक है, हमारी भावनाओं से, हमारी संवेदनाओं से, ठीक है, हमारी संवेगों से, क्लियर है। किसका रिलेशन, इसका रिलेशन, इसका रिलेशन किससे है, इसका रिलेशन है हमारे चिंतन से, ठीक है, हमारे तर्क से, ठीक है, हमारे हम कहेंगे कि स्मृति से इसका रिलेशन है। इसका रिलेशन किससे है, इसका रिलेशन है हमारी शारीरिक क्रियाओं से।
शारीरिक क्रियाओं से। क्लियर है? तो ये तीन पक्ष बताए हैं, कौन कौन से, यानी कि कॉग्निटिव, इफेक्टिव, ठीक है, और साइकोमोटर, तीन पक्ष हैं। नेक्स्ट पॉइंट आगे की तरफ बढ़ते हैं, अगले पॉइंट पर हम चलते हैं और अगला पॉइंट है हमारे सामने। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर बात करते हैं और अगला पॉइंट है कि ये रहा आपका संज्ञानात्मक या अनुदेशात्मक उद्देश्य। ठीक है, थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं कि संज्ञानात्मक का मीनिंग क्या होता है। वैसे तो मैं आपको समझा चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं और आपको एक्सप्लेन कर देता हूं कि संज्ञानात्मक का मीन्स क्या है। चलिए इधर देखिएगा, देखो संज्ञानात्मक पक्ष मैं पहले ही समझा चुका हूं कि ये चिंतन पक्ष है। कौन सा है? ये चिंतन पक्ष है, यानी ये थिंकिंग एस्पेक्ट है। ठीक है, ज्ञानात्मक प्राय उद्देश्यों का संबंध सूचनाओं, देखो क्वेश्चन आता है किससे, सूचनाओं का, यानी सूचनाओं से, ज्ञान से, सिद्धांतों से, तत्वों से, नियम से, जानकारी से होता है। यानी कि ये जो कॉग्निटिव का जो रिलेशन है, यानी संज्ञानात्मक का संबंध किससे है, सूचनाओं के ज्ञान से, यानी कि ज्ञान क्या करे, सूचनाओं को क्या करना भाई, सूचना कहाँ जाएंगी, हमारे ब्रेन में जाएंगी। ठीक है, यानी कि सिद्धांतों से, नियम से, इन सभी से क्या होता है, इसका रिलेशन होता है। आगे बताया गया है कि शैक्षिक, यहां से हम कहेंगे कि शैक्षिक क्रियाओं अर्थात विद्यालय में कक्षा कक्ष शिक्षण, ठीक है, द्वारा ज्ञानात्मक प्राप्त उद्देश्यों की प्राप्ति की जाती है। देखो ये जो अगर आपसे पूछे कि ये जो डोमेन की जो प्राप्ति होती है, यानी संज्ञानात्मक पक्ष कहां पर सीखा जाता है, तो यहां पर ये कह रहा है कि इसको हम कहेंगे एक कक्षा कक्ष में, यानी कि एक विद्यार्थी और शिक्षक दोनों क्या करते हैं, कक्षा कक्ष में क्या करते हैं, इस डोमेन को क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। और ये सीटेट में क्वेश्चन आया हुआ था, क्वेश्चन ये आया हुआ था कि कॉग्निटिव पक्ष सबसे ज्यादा कहां पर डेवलप होता है, ठीक है, कहां पर हम कहेंगे हमारा संज्ञानात्मक विकास होता है। और ऑप्शन में था पहला कि विद्यालय, दूसरा घर, तीसरा खेल का मैदान। बहुत से विद्यार्थी खेल का मैदान लगाकर आ गए, बल्कि खेल के मैदान में हमारा क्या होता है, हमारे शारीरिक क्रिया ज़्यादा होती है, यानी हमारा साइकोमोटर डोमेन ज़्यादा होता है। कि विद्यालय, विद्यालय में हमारा कौन सा होता है, तो विद्यालय में हमारा कॉग्निटिव डोमेन क्या होता है, सबसे ज़्यादा विकसित होता है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। आगे हम चलते हैं अगले पॉइंट पर, अर्थात अनुदेशात से ज्ञानात्मक पक्षों का ही विकास किया जा सकता है। ये बालक के मस्तिष्क चिंतन का परिणाम होता है, कक्षा कक्ष में प्राप्त किया जाता है। कहाँ प्राप्त किया जाता है, तो ये कक्षा कक्ष में प्राप्त किया जाता है। ठीक है, इसके अंतर्गत ज्ञान का, ठीक है, परिपाक हम कहेंगे, आत्मसात करना, हम क्या करते हैं, आत्मसात, आत्म एसिमिलेशन की बात करेंगे, ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें आत्मसातीकरण की बात करें, एसिमिलेशन का मतलब होता है जोड़ना। ठीक है, क्या करते हैं, सूचनाओं को लेते हैं, उन सूचनाओं को क्या करते हैं, एडजस्ट करते हैं। जैसा कि मैंने आपको प्याजे में, मैंने आपको एक बार बताया है कि प्याजे में क्या होता है, सूचनाओं को लेते हैं, उन सूचनाओं को क्या करते हैं, ठीक है, व्यवस्थित करते हैं, तो वही हमारा क्या होता है, आत्मसात होता है। ठीक है, और इसमें अधिगम करता विषय वस्तु में दिए गए विभिन्न तत्वों और प्रत्ययों और चिन्हों का क्या करते हैं, नियम सिद्धांत आदि का क्या करते हैं, परिपाक करता है। तो ये हमारा क्लियर है, समझ में आ चुका है। आगे की तरफ बढ़ें, अगला पॉइंट है हमारा।
तो ये रही आपके सामने क्या बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी। अभी हम और इसके बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो देखो बीएस ब्लूम ने, अगर एग्जामिनर पूछे कि बीएस ब्लूम ने संज्ञानात्मक के कितने क्षेत्रों में वर्गीकृत किया है, वैसे अभी मैं इसके बारे में और अभी मैं डिटेल से बात करने वाला हूं। तो यहां पर बताना है कि छह पक्षों में क्या किया गया है, क्लासिफिकेशन किया गया। पहला हम कहेंगे, पहला हमारा क्या होता है, तो पहला होता है हमारा ज्ञान, ठीक है। दूसरा होता है हमारा बोध, ठीक है। तीसरा होता है हमारा अनुप्रयोग, चौथा होता है हमारा विश्लेषण और पांचवा होता है हमारा संश्लेषण, ठीक है, और छठवां होता है हमारा मूल्यांकन। क्लियर है? तो ये रहे आपके छह पक्ष। अभी हम इनके बारे में डिटेल से बात करेंगे। तो यही है बीएस ब्लूम की टैक्सोनॉमी। पिछली बार भी क्वेश्चन आया हुआ था, पिछली बार क्वेश्चन पूछा गया था कि कौन सा नहीं है, और एक आपको ये दे दिया गया था किस में, अफेक्टिव में। तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है, कि हमारा क्या है। यानी पहला हम बात करेंगे हमारा नॉलेज, कॉम्प्रिहेंशन, एप्लीकेशन, ठीक है, और एनालिसिस, सिंथेसिस और इवैल्यूएशन। क्लियर है? तो ये चीज़ों के बारे में भी हम डिटेल से वार्ता करेंगे, ठीक है। अभी हम इन चीज़ों के बारे में डिटेल से हम समझेंगे कि नॉलेज क्या होती है, बोध क्या होता है, अनुप्रयोग क्या होता है, विश्लेषण क्या होता है, संश्लेषण क्या होता है, मूल्यांकन क्या होता है, इनके बारे में अभी हम डिटेल से हम बात करने वाले हैं। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं और अगला पॉइंट आपके सामने कि अफेक्टिव डोमेन को हम समझते हैं। वैसे मैं आपको अभी समझा चुका हूं कि अफेक्टिव डोमेन क्या है, लेकिन फिर भी दोबारा से एक बार और हम डेफिनेशन के रूप में समझ लेते हैं कि भावात्मक पक्ष क्या है। देखो ये अनुभव करना, ठीक है, ये अनुभव करना, ये अनुभव करना पक्ष, या हम कहेंगे फीलिंग एस्पेक्ट भी हम इसे बोलते हैं, ठीक है, एक्सपेक्ट भी बोलते हैं। यानी ये हमारा संवेगात्मक पक्ष होता है, भावात्मक पक्ष होता है। ये लिखा है, यानी अगर आपसे पूछे कि इस पक्ष का डेवलपमेंट कहाँ होता है, तो वो अभी हम समझेंगे कि कहाँ पर ये विकास हमारा सबसे ज़्यादा विकसित होता है। भावात्मक प्राय उद्देश्यों का संबंध बालक की विभिन्न रुचियों, ठीक है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण वर्ड है, रुचियों, अभिवृत्तियों, प्रशंसा, भावना, मूल्यों के विकास से होता है। किसके? रुचियों के विकास से। अभिवृत्ति मतलब हमारा, हमारी, हम कहेंगे हमारा जो परसेप्शन, हमारा जो एटीट्यूड है, ठीक है, हमारी प्रशंसा, हमारी भावनाओं के विकास से होता है। यह विकास संज्ञानात्मक विकास के साथ साथ कक्षा कक्ष में भी होता है। देखो ऐसा नहीं है कि ये पक्ष हमारे क्लासरूम में नहीं होता है, बिल्कुल। देखो बच्चा खेलने जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि उसका कॉग्निटिव काम नहीं करता, करता है बिल्कुल, लेकिन वहां पर शारीरिक पक्ष ज्यादा काम करता है। तो यहाँ का इसका मतलब ये नहीं कि क्लास के अंदर, देखो बच्चे का सबसे बड़ी सोसाइटी तो इसका क्लासरूम है ना भाई। जॉन डीवी तो यही कहते हैं कि बच्चे क्लास क्या है, यानी जॉन डीवी ने तो यहाँ तक को विद्यालय को एक लघु समाज कहा है, बच्चे के एक सोसाइटी समाज है, कौन? विद्यालय। क्लियर है? तो ये जो हमारा भावात्मक पक्ष है ये सबसे ज्यादा तो हम कहेंगे एक सोसाइटी में, हमारे समाज में विकसित होता है, तो बच्चे का सबसे बड़ा समाज तो हम कहेंगे वही है। क्लियर है? आगे हम बात करते हैं कि साथ साथ कक्षा कक्ष में भी, ठीक है, और इसका हम कहेंगे इसका जो अंतिम लक्ष्य होता है, देखो ये भी पूछ सकता है कि ये भावात्मक पक्ष का अंतिम लक्ष्य क्या होता है, तो वो होता है हमारा कौन सा, क्या, चरित्र का निर्माण करना। क्या करना? चरित्र का निर्माण करना। नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं और अगला पॉइंट है, दूसरे पर हम चलते हैं। देखो इसमें कुछ पॉइंट, इसकी भी टैक्सोनॉमी आपको पढ़ाई जाएगी। तो भावात्मक पक्ष की ये टैक्सोनॉमी है, ठीक है, कि इसमें भी क्या होता है, देखो हम बात करें कि इसके जो पक्ष हैं, कौन कौन से इसके पक्ष हैं। देखो इसके पक्ष की अगर हम बात करें तो पहला है रिसीविंग, रिस्पॉन्डिंग, वैल्यूइंग, ठीक है, ऑर्गेनाइजिंग, ठीक है, और करेक्टराइजिंग, मतलब चरित्र का निर्माण करना। तो ये छह पॉइंट हैं, सॉरी पांच पॉइंट हैं, और इन पांच पॉइंटों के ऊपर हम डिटेल से बात करेंगे। अभी केवल मैं आपके सामने पिक्चर में आपको दिखा रहा हूं ताकि आपके दिमाग में रहे, क्योंकि पिछली बार क्वेश्चन आया हुआ था, यानी पिछली बार एग्जाम में क्वेश्चन ये आया हुआ था। क्वेश्चन क्या था कि भैया तीन ऑप्शन तो यहाँ से दे दिए थे उठाकर, तीन ऑप्शन यहाँ से दे दिए थे, और एक ऑप्शन में था ज्ञान, और क्वेश्चन ये पूछा गया था बताइए कौन सा भावात्मक पक्ष का पार्ट नहीं है। क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था कि तीन ऑप्शन तो यहां से दे दिए और एक ऑप्शन में था नॉलेज, और फिर पूछ रहा था एग्जामिनर बताइए कौन सा भावात्मक पक्ष का पार्ट नहीं है। तो हम कहेंगे आपको पता होना चाहिए कि ये जो नॉलेज जो है, ज्ञान जो है, ये तो किसका है, ये तो बीएस ब्लूम का हम कहेंगे किसका है, ये है उसका किसका, यानी कॉग्निटिव पक्ष का है। समझ में आ गया? तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। ये सारी चीजें मैं आपको डिटेल से करवाऊंगा, क्लियर है, टेंशन नहीं लेने का। तो पहले आप केवल चीजों को समझ लीजिएगा कि हमें इसमें पढ़ना क्या क्या है, क्या क्या चीजें पढ़नी है, और ये PDF भी मिल जाएगी सभी को, ठीक है। चलिए, तो ये एक मैप है, इस मैप को आप समझ सकते हैं कि देखो अफेक्टिव डोमेन में क्या क्या होती हैं सारी चीजें। तो वो अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन कौन सी चीजें आती हैं, जब मैं आपको डिटेल से इसके बारे में बताऊंगा, ठीक है। अब आता हमारा मनोशारीरिक उद्देश्य या क्रियात्मक पक्ष, तो इसको थोड़ा हम बात कर लेते हैं क्या है। देखिएगा, मनोशारीरिक पक्ष का संबंध किससे? हमारी शारीरिक क्रियाओं से है। किससे? हमारी शारीरिक क्रियाओं से है, ठीक है। देखो ये करना पक्ष यानी ये डूइंग एस्पेक्ट है, क्या है ये करना पक्ष होता है। क्रियात्मक प्राय उद्देश्यों का संबंध शारीरिक क्रियाओं के प्रशिक्षण एवं कुशलताओं के विकास से होता है, ठीक है, ठीक है। अर्थात हम कहेंगे लिखना हुआ, खेलना हुआ, ठीक है, उपकरणों में प्रयोग में लाना हुआ, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल के लिए राइटिंग की बात करें, लेखन की बात करें, तो लेखन जो है इसको भी टू पार्ट्स में बांटते हैं। एक, एक लिखते हैं हम सूक्ष्म, एक हम बात करते हैं सूक्ष्म क्रियाएं, और दूसरी होती है हमारी स्थूल क्रियाएं। सूक्ष्म क्रियाएं वे होती हैं जो केवल, यानी सिंपल ट्रिक से कहूं तो यही कहूंगा, उंगलियों का काम उंगलियों से करना।
यानी जितने भी काम अपने फिंगर से करते हैं वो सारे किस में आते हैं, सूक्ष्म में आ जाते हैं। और हम कहेंगे उंगलियों के अलावा अन्य पार्ट के द्वारा जो भी कार्य करते हैं वो किस में आता है, वो हमारे स्थूल में आता है। जैसे आप लोग खुद ही आंसर दोगे अभी, जैसे मैं कहूँ अगर आपसे कि बताइए उचकना, उचकना सूक्ष्म में आएगा, कूदना कह सकते हैं, कूदना जो है ये हमारा सूक्ष्म का पार्ट है कि हमारा ये स्थूल का पार्ट है, तो आप कहोगे सर ये उंगलियों से उचक कूदना नहीं होता है, ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, ये हमारा किस में आ जाएगा, स्थूल में आ जाएगा। जैसे मैं कहूँ फॉर एग्जाम्पल कि शर्ट के बटन लगाना, अब शर्ट का बटन लगाना ये स्थूल में है कि सूक्ष्म है, तो आप कहोगे सर ये तो उंगलियों के काम है, यानी ये किस में आ जाएगा, तो ये किस में आ जाएगा, ये सूक्ष्म में आ जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए ड्राइंग करना, अब लिखना हुआ, लिखना किस में आएगा बताइए, तो आप कहोगे सर लिखना तो फिंगर के द्वारा होता है, तो ये हमारा किस में आएगा, सूक्ष्म में आएगा, क्लियर है। अब साइकिल चलाना, साइकिल चलाते हो तो साइकिल के लिए हमारे ये फिंगर भी काम करते हैं और हमारे बॉडी का अन्य पार्ट भी काम करता है, तो ये किस में आ जाएगा, ये हमारा स्थूल में आ जाएगा। तो समझ में आ गए, यानी उंगलियों के काम उंगलियों से करना सूक्ष्म गति क्रिया कहलाती हैं, ठीक है, और उंगली के अलावा अन्य पार्ट से करना ये हमारा स्थूल क्रिया कहलाती हैं। बोलिए यहाँ तक क्लियर है। तो ये इसके आगे हम बात करते हैं प्रयोग में लाना, जैसे आरेख बनाना, चित्र बनाना, मापन करना, काटना, ठीक है, काड़ा करना, क्लियर है, खड़ा करना, कोई चीज़ को खड़ा करना, ठीक है, झटका देना, लंबा करना, ढीला करना, रोकना, सीधा करना, फैलाना, रस्सी कूदना, पता नहीं कहाँ कहाँ से वर्ड आए ऐसे, ठीक है, चलेगा। इन वर्डों का आप डेली लाइफ में यूज भी करते होगे कहीं ना कहीं, ठीक है। चले आगे की तरफ चलते हैं। उद्देश्यों का ये क्षेत्र शारीरिक शिक्षा, ठीक है, संगीत शिक्षा। अब देखिएगा शारीरिक शिक्षा हम बात करें, संगीत शिक्षा में अभी आप क्या करते हैं, काइनेस्टिक होते हैं भाई, डांस करते हैं हम लोग, ठीक है, बजाते हैं, क्लियर है, हारमोनियम वगैरह आपको जो भी बजाते हैं, ठीक है। व्यावसायिक शिक्षा, कलात्मक शिक्षा, ठीक है, पाठ्यक्रम के लिए अन्य उपयोगी है, यद्यपि ये प्रत्येक विषय के लिए क्या है कि शिक्षण एवं अधिगम में भी अपनी भूमिका रखता है। ऐसा नहीं है कि किसका इसका संबंध ये है तो हम कहेंगे इसका भी बाकी चीज़ों से क्या है संबंध है, वो मैं पहले ही आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं कि इसका रिलेशन जो है क्या है वो तीनों चीज़ों से क्लियर है। समझ में आ गया? तो आगे बढ़ें, तो नेक्स्ट पॉइंट की तरफ हम चलते हैं और अगला पॉइंट हमारा क्या, चलिए, और नेक्स्ट पॉइंट में हम देखते हैं हमारा क्या है। तो अब आ गए हमारा ये जो पक्ष है, मैं आपको बताऊंगी सारी चीज़ें मैंने अभी यहीं पे दे दी हैं आपको। तो इस क्लास को हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे किसकी, कि अब मैं आपको थोड़ा डिटेल से मैं करवाने वाला हूं यहाँ से, कि हम डिटेल से पढ़ेंगे कि संज्ञानात्मक क्या होता है, ये सारी चीज़ें हैं। बस इसके लिए आप जुड़े रहिएगा और बिलीव करिएगा, मैं आपको फुल में से फुल मार्क्स दिलवाऊंगा। और ऐसा नहीं है कि मेरा एक्सपेरिमेंट है ये, ठीक है, मैं पहले भी कई विद्यार्थियों को फुल में से फुल मार्क्स आ चुके हैं और वो केवल एक टीचर के सहयोग से नहीं होता, केवल एक के सहयोग से नहीं होगा। जब तक दोनों तरफ से क्रिया नहीं होंगी तब तक कार्य नहीं हो पाएगा, तब तक हम लोग जो हमारा लक्ष्य है वो उसे हम प्राप्त नहीं कर सकते। क्लियर है? तो बस बिलीव करिएगा, हौसला रखिएगा, सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। बस यही है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। ठीक है, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। यह मंजिल के मुसाफिर थक कर ना बैठ, यह मंजिल के मुसाफिर थक कर ना बैठ, तुझे मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा, और मिलने का मज़ा भी आएगा। बस इसी जोश के साथ बने रहिएगा इसी AD ACADEMY के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, ठीक है, लगे रहिएगा।